मैंने जानती की कौनसी डिस बेबी केट पहले मांगीगी ओ, यह कैचप के साथ फ्रेंच फ्राइज है हमारे हिरोस को इस काम का सामना करना पड़ेगा यह एक दमासाल है फ्रेंच फ्राइज इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है हाँ, मुझे पता इसे कैसे पकाना है हमारे हिरोस खाना बनाना शुरू कर रहे है टॉम पहले फ्राइज पैन को गरम करने का फैसला करता है अजीब है, तेल निकलनी रहा था चलो डाल दिया, अब आज तेज कर देता हूँ बहुत बढ़िया, अब फ्राइज कर सकता हूँ टॉम, नहीं आ, बच्चाओ, सब जल जाएगा साव धान रहो बेटा अच्छा होगा कि देखू की दादी कैसे खाना बनाती है अब तुम्हें दादी सिखाएगे कि फ्राइज कैसे त्यार करते हैं हम थोड़ी सी तेल लेंगे आज को थोड़ा धीमा रखेंगे और उसमें आलू डालेंगे हमें क्रिस्पी क्रस्ट और अंदर से मुलाएम आलू मिलेंगे जब सारे फ्राइज गोल्डेन हो जाया तो उन्हें प्लेट में निकाल सकते है ओ, यह कितना अच्छा निकला अब इसके साथ स्वाधिस्ट कैचप रखना बचा है फ्रेंच फ्राइज और कैचप सही कॉम्बिनेशन है मेरी पोथी को जरूर पसंद आएगा क्या खाना इस तरह से सर्व किया जाना चाहिए अब मैं तुमी दिखाऊंगी कि कैसा होना चाहिए हम सुगांधित बैकन का एक टुकड़ा लेते हैं और उस पर आलू डालते हैं अब हम आलू को रोल में लपेटते हैं हमारे पास साधरन आलू का एक सुन्दर और असामानी पकवान होगा चलो उपर से क्रैनबेरी सिरप की एक बुन डाले और उसे रोज मेरी की टेहनी से सजाए पाक कला का मास्टर पीस तयार है मेरे पास एक अच्छा आइडिया है बनाना गमी फ्राइस की तरह दिखता है और इसमें हर्ची की स्ट्रॉबेरी सिरप डालते हैं ये बिल्कुल फ्राइस और कैचप की तरह होगा हाँ पर इसका स्वाद मीठा होगा जो मेरी छोटी बैन को जरूर पसंद आएगा अंत में सब कुछ तयार है और इसे खा सकते हैं दादी का पकवाल सबसे पहले ध्यानाकरशित करने वाला है क्लासिक फ्रेंच फ्राइस और कैचप ये सच में स्वादिश लग रहा है बेबी केट को स्पस्टूप से ये पसंद आएगा पता नहीं उसे असली शेफ्ट की डिश पसंद आएगी या नहीं शेफ्ट नी अलग सी डिश तैयार की है पर केट को पसंद नहीं आया और यह भाई की और सी एक उभार है यह फ्राइस और केचप की तरह दिखता है लेकिन यह यह स्ट्रॉबेरी सॉस के साथ बीठा गमी है डिप करो और खाओ अब विनर चुनना बाकी है दादी जीत गई और आप केट को चाहिए घर का बना स्वादिष्ट वॉफल कोई दिखत नहीं डियर क्या मैं उसे देख नहीं पारे आँ वॉफल हाँ मैं यह त्यार कर सकता हूँ मैंने यूट्यूपर रेसिपी देखी है पहले अंडा तोड़ना है ओ छिलका गिर गया ओ ठीक है इसे कुछ नहीं होगा अब चीनी डालना है तोड़ा ज़्यादा डालता हूँ जिससे वॉफल और स्वादिष्ट हो जाएगी ओ खेर कोई बात नहीं इस तरह से और स्वादिष्ट होगा और आब इसे मिलाना है मिलाना है और मिलाते जाना है मुझे ऐसा लग रहा है कि इसे कुछ भी अच्छा नहीं होगा मैं इसे मिलाती मिलाती ठग गया हूँ शायद इतना ही काफी है और अब आठा डाला जा सकता है महत कितनी जुरूत है आची क्या हुआ, मुझे पर कितना आठा पड़ गया है बेटा, तुम्हें सावधान रहना होगा खेर कोई बात नहीं जितना ज़्यादा मैदा, उतना ज़्यादा वाफल तयार होगा और वैसे भी मैं कोकिंग से तंग आया हूँ यह बोरिंग है ओ, लगता है इतनी मैदा की जरुवत नहीं है मैं एक्स्ट्रा अटा देता हूँ फ्यू, ऐसे, अब मैं इसे मिलाओंगा वा, मैं भी बेटर बनाने में काम्याव रहा शायद यह तयार हो गया लेकिन जाहिर तोरपर दादी की तरह स्वादिश नहीं है यह मेरी पुरानी जाचीपर की रेसिपी है और मेरी पोती उसे जरूर पसंद करेगी बेटर एक दन सही निकला यहाँ, अब इसे वाफल मेकर में डाल सकते है तुम लग बच्चे को कैसा खाना खिलाना चाहते हो हेल्दी खाना खाना जरूरी होता है हमें चीनी की जरुवत नहीं होगी बेटर होगा, हम एक लौकी ले इसमें बहुत सारे उपयों की गुन है अब इसे ग्रेट कर लेते हैं एक अच्छा गाढ़ा बेटर बनाने के लिए हम पूरे लौकी की जरुवत होगी अब इसमें अंडा डाले जैसा कि सामाने वाफल में होता है और अब इसमें आटा डाल कर एक हेल्दी लौकी बैटर तयार करेंगे यह कितना बदसुरत देख रहा है कुछ हेल्दी बदसुरत कैसे दिख सकता है दादी, बस इस सही हरे रंग को देखो बैटर तयार है अब इसे एक वफल मेकर में डाल सकते है और तयार होने तक समय को माप सकते है यहाँ, अब इन जार करना बाकी है प्रतियों की कितने अलग तरह के डिशेस तयार करेंगे और दादी के पास सब कुछ तयार है मेरा भी मुझे पता है कि क्या करना है मैं ताजे स्ट्रॉबेरी जूस के साथ वाफल को सजाने की कोशिश करूँगा बस, यह मैं वाफल पर स्ट्रॉबेरी से रस निचोड़ूँगा पर किसी चीज की कम ही लग रही है ओ, मैं एक सुन्दर वाफल सेल बनाऊँगा और इसे विफ्ट क्रिम से सजाऊँगा हाँ, इस तरह से और अब इस पर एक पूरी स्ट्रॉबेरी डाल सकते हैं और ब्लूबेरी भी यह शानदार निकला किसी आवशकर की क्या जर्वत है स्वादिस्ट वाफल के लिए केबल मैपल सीरप और उपर से बटर का एक टुकड़ा चाहिए यह वाफल पाने का समय है हरा रंग स्वास का रंग है किसी खास अजावट की जर्वत नहीं है तैयार अब इसे खा सकते है यह वाफल बिल्कुल वैसे ही दिख रहे है जैसा मुझे चाहिए यह अलग सी फेलिंग क्या है छी अंडे का चिलका खाना बनाते समय तुम्हें सावधान रहना चाहिए और यह हरा रंग क्या है यह उपर कुछ घास फिर भी एक टुकड़ा खाकर देखना चाहिए यह अच्छी खुश्बू आ रहे है और स्वाद छी क्या बकवास है भयानक स्वाद इन वफिल से क्या उमीद करें यह बहुत साधरान दिख रहे है पर अच्छे से कड रहे है और महग भी अच्छी आ रही है स्वादिस्ट मेरे तो लाल टपक रहे है यह कितने स्वादिस्ट है बस कमाल का मैं इन वफन को विजिता की रूप में चुनती हूँ हुरे यह मेरे है दादी जीत गई तो अगली डिश कौन सी होगे? वाँ, सूशी और मैं ऐसा कर सकती हूँ या क्या चीज है मुझे समझ नहीं आ रहा है इकसे कैसे पकाना है सूशी? मुझे सूशी बहुत पसंद है सबसे पहले हमें चावल को एक विशेश तरीके से उबालना होगा ऐसे अब उसे खुद करो मैं करूंगी दादी चावल पकाना जानती है चावल मुझे पसंद नहीं है मुझे नहीं चाहिए भाई टॉम की अपनी रेसिपी है मैं बलकी मीठी सूशी बनाना चाहूंगा या मीठा और खटा यह सही कॉम्बिनेशन है सबसे पहले आए इन मीठी और खटी कैंडी को ले मैं उन पर विप्रिम फैलाऊंगा यह कितना स्वाधिस तयार होगा और आम मैं गमी बेर को इसके उपर रखूंगा और इसे रोल कर दूँगा यह कितने बड़े और रंगी निकले क्या आपने कभी ऐसी सूशी देखी है उपर से और चॉकलेट सॉस डाले वाँ, शेफ टॉम की सिगनेचर सूशी तयार है किस ने कहा शेफ? यहां मैं शेफ हूँ और यह असली शूशी नहीं है बस अब यह चावल तयार है इसे एक कटोरे में डाल सकते है जिससे रोल बनाना अधिक सुविधा जनक होगा तब हमें एक नोरी शीट लेना है और इसे आधा में काटना है क्लासिक रोल के लिए मैं एवोकेडिक का उप्योग करती हूँ इसके बीच को बाहर निकालने और छिलके से गुदे को अलग करने की जर्वत होगी हाँ, इस तरह से मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा दादी से कुछ ठीक से नहीं हो रहा है यहाँ एक प्रोफेशनल काम कर रहा है दादी अब आपको चावल के साथ रोल में डालने के लिए एवोकेडो को पतले टुकरों में काटना होगा मैंने लगबग इसे कर लिया है इसके बाद मैंने मैट पर नोरी की एक शीट फैला दी है और मैंने उसके उपर कुछ चावल डाल दिये हमें चावल को किनारों पर रखना होगा जिससे की इसे मोड़ना अधिक सुभी धाजनक होगा अब मैं फिला डेलफिया नाम की चीज डालूँगी रोल खुद उनके नाम पर थे पतले कटे हुए अवयकाडो जोड़े और एक मैट की मदद से मैं रोल को मोड़ देती हूँ अब हमें लाल मशली को पतला काटने की जर्वत है मैं रोल के उपर मशली के पतले टुकरे यानि फिले को डालूँगी और एक मैट की मदद से फाइनल टच देती हूँ ताकि रोल सुन्दर दिखे और अब रोल को टुक्रों में काट सकते हैं और उन्हें एक प्लीट पर खुब सूर्ती से रख सकते हैं और अब फिलाडिल्फिया रोल खाने के लिए तयार है सुन्दर और स्वादिस्ट इसे खोकला कर दूँगी और इसमें सारी स्टाफिंग डाल दूँगी खीरा निश्चित रूफ से अपना आकार बनाए रखेगा और यह ना केवल स्वादिस्ट बलकि पॉस्टिक भी होगा मैं इसे सरकल में काड़ दूँगी और इन बत्सुरत रोल को हटा देती हूँ और इसके जगह पर यह शांदार खीरा सूशी रखती हूँ दादी को खुद पर बहुत गर्व है अब सब कुछ तयार है तुम इसे खा सकती हो इसे खाओ छोटी केट वो सब कुछ जो तुमारे ले तयार किया गया है या क्या है? खीरे में सूशी? मैं इसे नहीं खाओंगी वाव वे एकदम सही लग रहे है और स्वाद भी बढ़िया कितना बड़ा और चमकदार रंगीन रोल मुँ में मुश्किल से फिट हो रहे है वाव ये बहुत स्वादिश्ट है विनर के रूप में मैं इसे चुनती हो ओरे ये मेरा सिगनेचर रेसेपी है मुझे पता था कि मेरी बेहन को ये जरूर पसंद आएगा मुझे बहुत बड़ा अंडा है ये कितना बढ़ियाँ और स्वादिश्ट होगा मेरे पास एक साधारन किंडर है जो मुझे बहुत पसंद है ये बेशक जेन के अंडे से तो छोटा है पर कम से कम बारवी के से तो बड़ा है तुम मेरे दोस्त हो ना, मुझे अपना बड़ा किंडर दो? अपना नन्ना वाला खाओ, चलो खाती हूँ. अंडा छोटा तो है, पर जरूर स्वादिस्ट होगा. चौक्रेट को तोड़ने से बचनी के लिए, मुझे ट्वीजस का इस्तेमाल करना चाहिए. फिर मैं इसे पक्का ध्यान से खोल पाऊंगी. यह होई न, सावधानी? हाँ, याँ, यह मेरे ट्रीट की जो बात है. यहाँ मुझे ध्यान से खाना चाहिए था. किंडर कितना लाजवाब होता है, लेकिन छोड़ता था. क्योंकि तुमने अपना अंडा खा लिया है, अब समय आ गया है कि मैं अपना ट्रीट खाऊंँ. पता नहीं मुझे इसमें कोई खिलोना मिलेगा या नहीं. यह स्वाधिस्ट है. हाँ, यह रहा कैपसूल. देखता हूँ अंदर क्या है. आ, काक्रोच! क्या? कितना बुरा, यह कोई खिलोना नहीं हुआ? तुम तोनों इतना क्यों डर रहे हो? हम सब तो मीट खाते ही हैं, और काक्रोच भी तो मीट ही है, तो क्यों ना इसे भी खा ले? जी, जेन, तुम पागल हो क्या? मुझे तो लगा कापी अच्छा था. काश मेरे अंडे में भी कुछ इतना ही अच्छा और स्वादिश्ट इंतजार कर रहा हो? ओ, ध्यान से! और वैसे भी बड़े अंडे में बड़े तौफे होने चाहिए. पर यह भी है कि यह इतना बड़ा है कि मैं इसे हाथों से ही नहीं तोर सकती हूँ. मुझे लगता है मुझे इस हाथोड़ी की मदद लेनी होँगी. सब ठीक है. देखो मेरे लिए कितनी प्यारी चीज़ इंतजार कर रही थी. वा, सच में बहुत प्यारी. मैं उसे सहलाना चाहता हूँ. नहीं, मैं इसके साथ खुदी खेलूंगी. तुम दोनों यह रखो. किसमत ने फिर बारवी का साथ नहीं दिया. उसके पास सबसे छोटी स्ट्रॉवेरी है. तो क्या हुआ? हसो मत. हसने की तो बात है ही. क्योंकि मेरा स्ट्रॉवेरी तुम्हारे से कई गुना बड़ा है. और मेरे सबसे छोटा नहीं है, पर यह साइज मेरी लिए सही है. जो सबसे कम लखी है, वह शुरू करेगा. तो बारवी, तुम पहले खाओ. बताना उसे स्ट्रॉवेरी का कैसा स्वाध है. मैंने कभी नहीं खाया है. यह कोई हसने की बात नहीं है. अब तुम यह लो. क्या कर रही हो? वैसे मुझे यह पसंद आया. मेरे गालब स्वाधिस्ट हो गया है. जेन, तुम हारी बारी. हाँ, अब मैं यह खा सकती हूँ. क्या तुम मुझे एक बाइट दे सकती हो, प्लीज? नहीं, मैं यह अकेले सम्भाल लोंगी. तब तो मुझे तुम्हारा बैरी चुरा नहीं होगा. देखो जेन, उधर क्या उड़ा है? कितनी बूरी है. अब तुम अपने स्ट्रॉबेरी को भूल जाओ. क्योंकि अब वो मेरा होगा. अरे, मेरा स्ट्रॉबेरी अहां गया. क्या तुम्हें शर्म नहीं आ रही? वापस दो, क्यों? मैं किसी को अपने ट्रीट में ही चुराने दूँगी. खासकर जब बात स्ट्रॉबेरी की हो, मुझे यह इतना पसंद है. कितना स्वादिस्ट है? अलेक्स, अब तुम्हारी बारी. अरे हाँ, मैं जानता हूँ तुम्हें मेरा बैरी खाना है, पर मैं नहीं दूँगा. देखो और इर्शिया करो. यहां तो कीड़े हैं. यह स्ट्रॉबेरी में कहां से आए? उफ! अब हमें वो नहीं खाना. ची. लगता है इस बार हमें कमाल का केक मिला है. वाइट? ओ, कितना रंगीन है. हाँ, यह कितना सुन्दर है. पर हाँ, बेशक मुझे फिर से सबसे छोटा केक मिला. लेकिन मुझे नहीं लगता इससे इसके स्वाद पर कोई असर होगा. मुझे अपसोस हो रहा है कि इतने खुबसूरत चीज को मुझे काटना पड़ेगा. पर इसके लावा कोई चारा नहीं है. मुझे केक खाना ही है. कितना बढ़िया है? मैंने इतनी अच्छी चीज पहले कभी अपने जिन्दगी में खाई नहीं है. मेरा यकीन करो केक का स्वाद ला जवाब है. से रेजी. चलो तुम भी खाओ. सच में? फिर तुम मुझे इसे बिना समय बर्बाद किये जल से जल खाना चाहिए. काटे और चाकू की किसे जर्वत होगी? अगर मेरे पास हाथ है. इससे काम तेजी से भी होता है. और आसानी से भी. हाँ, पर देखने में लग रहा है कि तुम कोई पागल बुख़ड हो. बुख़ड जो खुश है. बार भी सही कह रही थी. यह केक सच में कमाल का है. तब मुझे किस बात का इंजार है? समय आ गया है कि मैं भी खाऊँ. अरे नहीं, लगता है जेर ने फैसला लिया है केक को नीचे से खाया जाए. हाँ, और लगता है कि वो गिरने वाला है. ओ, अब तो वो गया. नहीं, मेरा बिचारा केक. पर अब हम यह सब खा सकते हैं. और इससे खेर भी सकते हैं. इतना केक तो सब चीज के लिए काफी है. आँ, मैन! मुझे सबसे छोटा लॉली पॉप मिला है. बुरा हुआ. और आखिरकार मुझे कुछ छोटा हिसा नहीं मिला है. और मेरे पास है मेरे विशाल कैंडी. तुम किसमत वाले निकली. और मुझे इस छोटे से लॉली पॉप से संतोज करना होगा. यह स्वादिस्ट है ना? बहुत ज़्यादा. पर यह बहुत काम. बिल्कुल. तुम इतने बड़े हो और लॉली पॉप बहुत छोटा. अरे, इतनी जल्दी कोई निशकर्स मत निकालो. और वैसे अब तुम मेरी जीब देखो. यह इंद्रधन उसकी तरह दिख रहा है. वाँ, बहुत अच्छा. मुझे भी ऐसी जीब चाहिए? पता नहीं मुझे ऐसा रिजल्ट मिलेगा या नहीं. मुझे इस कैंडी को जल्दी-जल्दी और पूरी लगन से चाटने की जर्वत है. थोड़ा मुझे भी दो. नहीं, मैं यह पूरा खाऊंगी. यह तुमने क्या किया? तुम्हे इसे चाटना चाहिए था, ना कि मुँँ में इस तरह से भढ़ना. अब इसे निकालना काफे मुश्किल होगा. लगबग हो गया. ओप्स! ओफ, चोट लगी. मुझे तो लग रहा था कि कहीं डॉक्टर के बास ना जाना पड़ जाए. मदब के लिए धन्यवाद, एलेक्स. अरे, कोई बात नहीं, आखिर मैं तुम्हारा दोस्त हूँ. अगर तुम्हारा हो गया हो, तो अभी स्वादिस केंडी को खाने की बारी मेरी है. वो इसे कितने प्यार से चाट रही है. पर यह भढ़ने भी दो ना. देखो, उसकी कैंडी इतनी बड़ी है कि दूस्री तरब का कुछ भी ने पुख रहा है. शायद हमें इस तरब से उसका कुछ भी खा लेना चाहिए. मजा आ जाएगा. तुम जीनियसो. अरे, दूर हटो, यह मेरी कैंडी है. लालची. और सभी लालची व्यक्ति को सजा मिल ली चाहिए. जेन, बुरा मत मानना, बस मुझे यह करना होगा. पर क्यों? यह मेरी है, यह मुझे दो. नहीं. मत करो. अब यह तुक्ले सभी के लिए काफी होंगे. इसमें कोई खराबी नहीं है. मैं नाराज नहीं हो सकती, क्योंकि यह बहुत स्वादिस्ट है. मैंने इतना छोटा सीरिल कभी नहीं देखा. मेरे पास सामा नियाकार का है. और यह अच्छा है. असल में मुझे जो मिला है, वो सबसे अच्छा है. इतना बड़ा. क्योंकि मुझे फिर से सबसे कम मिला है, तो फिर इसे पहले खाने का मेरा समय आ गया है. मेरे पास ना केवल कम सीरियल है, बलकि दूद का नहा सा पैकेट ली है. क्या तुमने कभी इतना चोटा सा दूद का पैकेट देखा है? मैंने तो भी देखा है. मुझे ति उसका स्वाथ भी पता नहीं चला. तो अब यह समय है मुझे इसके स्वाथ को मैंसूस करने का. मैं यह जानना चाहता हूँ कि इसका स्वाथ कैसा है. मैंने इसके पहले कभी नहीं खाया है. मुझे स्वादिस्ट. यह नास्ते के लिए एक दम सही है. बहुत स्वादिस्ट है यह. मैंने दूद भी पिया और सीरियल भी खाया. और स्मेक अजीब सीम बूच भी मिली. वो तो है. ठीक है. अब इस विशाल बॉक्स के सीरियल को खाने का समय है. यहाँ कितने सारे हैं. सेच में बहुत सारे. सभी के लिए परियाब. धन्यवाद, धन्यवाद. हमारा भी कल्यान हो रहा है, धन्यवाद. मैंसे भी मैं बहुत उदार हूँ. अब इस पर दूर डाल देती हूँ. अब इस वादिस फ्लेक्स को खाना जरूरी होगा. मुझे शुप कामना है दो. बॉन एपेटीट. तुमारे पास शायद पूरे एक साल खाने जितने बड़ी प्लेट है. वो ऐसा ही लग रहा है. कितना समय लगेगा. मुझे तो नीम आ रही है. हाँ, मुझे भी. मैं खाँ खाँ कर ठक गई हूँ. मैं अब आँ नहीं खा सकती. मुझे अभी ये देखा भी नहीं जा रहा है. फुले, मैंने कर लिया. वाँ, बहुत बढ़िया. हाँ, हाँ, नॉम को सब्सक्राइब. वाँ, स्कीटल्स. ये अच्छी बात है कि मुझे सबसे बड़ा हिस्सा मिला है. पूरी कटवरी भरकर. ये बहुत सुन्दर और रंगीन है. हाँ, कोई बहुत किस्मत वाला है. और किसी को सिर्फ एक कैंडी मिली है. बार्वी और मैं दोनों ही भागशाली है. ज़्यादा जलू मस्. मेरे पास एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नौ, दस कैंडी है. बहुत बढ़िया. बढ़ाई हो, मुझे अपने एक मात कैंडी से जल्द इसे छुटकारब पाने दो. और इस दोर के बारे में भूल जाओ. ओ, यह अंगूर की तरह लग रहा है. इसका स्वाद मुझे अच्छा लग रहा है. शायद मैं एक दो कैंडी और ले लूँ. तो मैं क्या कर रहे हो? वो मेरे हैं, अपने हाथ अटाओ. तो कितनी रूड हो. जब खाने की बाद होती है, तो हर आदमी अपने बारे में ही सोचता है. वसे मेरे पास एक आइडिया है. इसे स्ट्रॉसे मैं अपने कैंडी को खाऊंगी. इसे अपने मुँ में रख कर खीचना है आराम से. ओ, यह अटक गया है. बचाओ, मैं सास नहीं ले पारी हूँ. बस एक सेकंड, मेरे पास एक वैक्विम क्लीनर है. ओ, इसे हटाओ, इसने मेरे होट कीच लिये. मैं बस मदद करना चाह रहा था, और मुझे लगता है कि मैंने यह कर लिया. और यह रहा, तुम्हारा कैंडी. ओ, वा, बहुत-बहुत धन्यवाद. अन मेरी बारी है, है ना? मैं तयार हूँ. मैं यह सब कैसे खा सकती हूँ? हमें कुछ दिल चस्प करना होगा. मेरे पास एक आइडिया है. मैं इसे खाऊंगी नहीं, बल्कि इस कैंडी से अपने लिए एक अच्छा फैशनेवल गहना बनाऊंगी. मैं एक अंगूठी के साथ शिरू करूँगी. एक बार में एक कैंडी लेती हूँ, और उस पर चिपका देती हूँ. जरूरी बात ही है कि रंगों को बदल कर सजाय जाए. तब यह वास्ता में काफी चमकदार हो जाएगा. कितना सुन्दर है. यह मुझ पर सूट करता है. और कैसा रहेगा? अगर मैं कुछ और जूर्डी बनाऊं तो? मैं सुई धागी से इस कैंडी में पिरो कर हार बनाती हूँ. वा, अच्छी सुरुवात है. और बनाती हूँ. वा, वार्वी ने कितना अच्छा सोचा. इधर देखो, यह कितना अच्छा लग रहा है. मैं से जल से जल पहनना चाहती हूँ. पहले यह हेड़ बैंड हटा लेती हूँ. और इस तरह से. यह सजावट तुम्हारे लिए बहुत अच्छी लग रही है. धन्यवाद. पर मुझे लग रहा है कि एक फैशनेबल चस्मे की कमी है. सब कुछ एक स्टाइल का होना चाहिए. यहाँ फ्रेम सही रहेगा. अब बस यह से कैंडी से सजाना बाकी रह गया है. कितना सुन्दर है. तो दोस्तों क्या यह मुझे पर सूट कर रहा है? यह बहुत अच्छा लग रहा है. एक दम कमाल का. इतने सारे ब्रोकली. इसके छोटे से टुकडे को देख कर भी मुझे डर लग रहा है. इस दौर में हमारी किसमत हमारे साथ नहीं है. यह तो पक्का है. मुझे गोबी से नफरत है. और मैं यह खाना नहीं चाहती. कास मैं इसे खाने से बच पाती? चलो इस बार बार भी से शुरू करते हैं. नहीं. ठीक है. फिर मैं पहले शुरू करता हूँ. और मैं तुम्हें दिखाता हूँ किसे जल्दी से कैसे खत्म किया जा सकता है. इसका स्वाद यकिनन बहुत खराब है. लेकिन मुझे लगता है कि मैं समहाल लोंगा. मैं तो इस चुकड़े को पूरा खाने के लिए तयार हूँ. देखो, यह कितना आसान है. बस दोनों हाथ से उठाया और अपने मुँ में डाल लिया, बस हो गया. तुम्हारे लिए आसान नहीं कि तुम हमें मुर्ख बना सको. यह रही तुम्हारी ब्रॉकली. ठीक है, ठीक है, तुमने मुझे पकड़ लिया. मैं मानता हूँ. लगता है मुझे यह सब खाना पड़ेगा. और इस आइडिया से मैं उतना खुश नहीं हूँ. आखिर ब्रॉकली को साध इतना खराब क्यों होता है. ऐसा लग रहा है कि मैं गास चबा रहा हूँ. क्या अब तुम संतूस्ट हो? ओ, मैं पूरा समय लेकर खाऊंगी, अराम से. लेकिन दूसरी तरफ लग रहा है कि इसे जल्दी से खा लेना बेतर होगा. तुम सही कह रहे थे, ऐलक्स. यह बिल्कुल गास की तरफ भयानक लग रहा है. और मुझे तो लग रहा है कि तुम्हें इसका स्वाद पसंद आया है. एलक्स, मेरी मदद करो. मुझे अपनी इस हरी सब्जी को उसकी तरफ करना है. मुझे यकिन है कि कुछ लोग नोटिस भी नहीं करेंगे. और मैंने कुछ ऐसा क्यों नहीं सोचा? बहुत अच्छा. मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ. उद्धे थोड़ा और जोड लगानी की जरुवत है. एलक्स, तुम क्या कर रहे हो? ऐसा लग रहा है कि उसे कुछ समझ नहीं आया. तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए. हम इसे पूरा खत्म करना है. तुमने मुझे दड़ा क्यों दिया? तुम फिर कभी किसी और की ब्रॉकली मुझे पर ना डालो. यह लो. पर यह मेरा नहीं है. यह बार्बी का है. एलक्स, मुझे लगा कि हम दोस्त हैं. तुमने मुझे दोखा क्यों दिया? हैं मुझे यह खाना पड़ेगा. मुझे लगता है यह बहुत खराब होगा. लगता हमें उल्टी कर दूंगी. तुमारे साथ से हुआ बार्बी. मुझे इसमें कुछ में मचाक्या नहीं लगता है. क्या कभी खत्म नहीं होगा? लगबख सब खत्म होगया. अब यह खत्म नहीं हुआ है. रूप जाओ. यह कितना भयानक है. यह घिनोना है. अब बेतर मैसूस हो रहा है. उपस. केवल एक मार्श मेलोस. और हुआ भी इतना छोटा सा. हाँ. यह मेरे लिए तो निश्चित रूप से कम है. मुझे लगता इस दौर का वीजीता स्पस्ट है. यह मैं हूँ. अगर तुमें कोई आपती ना हो, तो मैं मज़े करने के लिए कुछ तरीके ढूण सकता हूँ. देखो मैं क्या कर रहा हूँ. मैं अपने मार्श मेलो को अपनी उंगली पर लगाता हूँ. और इस पर एक चेहरा बनाता हूँ. अब मेरे पास एक नए आदोस्त है. यह बहुत मज़ेदार लग रहा है. वह मुझसे मिलने आया था. और मुझसे भी. इसे अलवीदा करने का समय आ गया है. मुझे बहुत भूख लगी है. तुम कितने क्रूर हो? तुमने यह क्यों किया? मैं चाहती थी कि वो हमारे साथ रहे. मुझे नहीं पता था कि तुम इसे इतना प्यार करने लगी हो. माफ करना. मीठा खाकर मुझे हमेशा खुशी मिलती है. पर मार्शमेलो खाने से पहले मैं इसे थोड़ा भूणना चाहती हूँ. चलो शुरू करें. वाँ, मुझे नहीं पता था कि हम ऐसा कर सकते हैं. क्या इतना काफी है? ओ हाँ, गुरा नहीं है. गुरा नहीं है. यह एक अच्छा आइडिया था. आखिरकार अब मैं खा सकती हूँ. मार्शमेलो पिगल गया है. और अब यह काफी स्ट्रेची हो गया है. यह काफी नरम और लाजवाब है. मैं रुखना नहीं चाहती. और मैं क्यो रुखू? मैं जल्दी से जल्दी यह सारे मार्शमेलो उसको खाने वाली हूँ. यह कमाल के हैं. अब मेरी बारी है. मैं बहुत उपर से शुरू करूँगी. सच मुछ बहुत नरम है. बार्वी, क्या मैं भी थोड़ा ले सकता हूँ? प्लीज, मैं तुमसे विंती कर रहा हूँ. तुम सच में मुझे बहुत परिशान कर रहे हो. क्या तुम्हें मार्शमेलो चाहिए? फिर पकड़ो. ओ, ठीक है. पर यह कहां चला गया? मैं उसे कहां खोजू? मुझे नहीं मिल रहा. उफ, मुझे कोई कैंडी नहीं मिली. लगता है आज का दिन तुम्हारा नहीं है. एलेक्स, परिशान मत हो. देखो मेरे पास क्या है? तुमने मुझे धोखा दिया. तुमने वास्ता में मार्शमेलो फैक आई नहीं था. बेशक नहीं. मैं क्यों कुछ बर्बाद करती? चलो, अब बस हो गया. मुझे अकेला छोड़ दो. बार्भी अपने काम में लगने वाली है. शायद तुम हामे मी थोड़ा दो. अच्छा ठीक है, ले लो. नहीं तो तुम लोग मुझे चैन से खाने नहीं दोगे. इस बार में पास सबसे छोटा हिस्सा है. कभी-कभी ऐसा होता है. जो है, उसे स्विकार करो. वाँ, किस्मत मुझे पर महरबान है. यहाँ डोनट का पूरा पहार है. बार्भी, तुम शुरू करो. खीक है, मुझे लगता है कि मैं इसे जल्दी से समाल सकती हूँ. वाँ, डोनट के अंदर जेली फिलिंग भी है. मुझे लगता है यह बेरी है. बहुत स्वादिस्ट. और बहुत सारा फ्रोस्टिंग भी. मुझे बहुत सारा खाने का मन है. अरे, मेरे डोनट से अपना हाथ अटाओ. कितने रूड हो तुम. है, कोई बात नहीं. मुझे जो चाहिए होता है, वह मैं ले करनी रहती हूँ. एलेक्स, देखो वहाँ क्या है? वह जहासे में आ गया. अब ध्यान मत अटाओ. मुझे समय चाहिए तुम्हारे डोनट्स खाने के लिए. कितना स्वादिश फ्रॉस्टिंग है. मैं सच में सारा खा जाना चाहती हूँ. बार्वी, वहाँ कुछ भी नहीं है. मेरे डोनट्स को क्या हुआ? मैं अपनी नजर उस पर बनाए हुई थी, ताकि कोई उसे चुरा न ले. मुझे तुम पर विश्वास नहीं है. तुमने सारी फ्रॉस्टिंग खा ली. उसके साथ ये बहुत सारी सोटा. पर इस तरह से भी ये बुरा नहीं है. तुम लोग बहुत मचा क्या हो? हाला कि अब मेरे पास इस सब के लिए समय नहीं है. ये समय है अपना ध्यान अपने डोनट्स पर देने का. ओ, कितना नरम है. मुँमें डालते ही घुल जाता है. मेरे पास एक आइडिया है. हमें ये मचली पकड़ने वाली रॉड की जर्वत होगी. रुखना मुश्किल है. कुछ पकड़ा गया है. मैंने एक डोनट पकड़ा है. मेरे योजना काम कर लए है. ओ, श्रॉस्टिंग के साथ इसका स्वाद बास्तम में और भी बेतर होता है. मैं अपनी मचली पकड़ना जारी रखती हूँ. यहाँ आओ मेरे प्यारे, मैं तुम्हें खाऊंगी. एक और, मैं तो मास्टर हो गया हूँ. एलेक्स, तुमारे पास वहाँ क्या है? ये मेरे डोनट्स हैं, उसे वापस करो. जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला. ये तुम्हें मिलने वाला नहीं है.